हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में पीजीटी की कुल 3121 पोस्ट आई हुई है और कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकता है, जैसा आप थंबनेल में देख सकते हो, अन्य राज्य के लोग यानी कि अदर स्टेट वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, syllabus और EXAM PATTERN क्या रहेगा, previous year question paper कहाँ से लें और नोट्स कहाँ से लें। ये डाउट आपको मोटा-मोटी अगर मैं कुल जमा बात कहूँ तो आपके सामने आ रहे होंगे ऐसे प्रश्न। इस video में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सारे सवाल के जवाब इस video में आपको मिल जाएं। पूरी video देख लीजिए, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। बाय the way, अगर आप कोई जानकारी से आप छूट जाते हो या फिर आपके मन में जो प्रश्न आ रहे हैं इस video में नहीं दिया गया है तो कमेंट सेक्शन में आइए और कमेंट सेक्शन में बिल्कुल आसान भाषा में क्वेश्चन को पूछिए, आपको जवाब जरूर दे दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको पीडीएफ दिखा देता हूं, ऑफिशियल पीडीएफ, और वहां से आप सारी जानकारी वन बाय वन चीज़ों को समझ पाओगे। उससे पहले मैं आपको देखिए दो डाउट क्लियर कर देता हूं। Previous year question paper, अगर आपका फिजिक्स, मैथ, केमिस्ट्री कोई भी सब्जेक्ट हो, यहाँ से मेरी ईमेल आईडी आपको देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो आप मुझे। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. आपको previous year question paper forty nine rupees में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जो भी एग्जाम पहले हुआ है झारखंड में पीजीटी के। दूसरी बात, नोट्स कहाँ से प्राप्त करें, तो नोट्स प्राप्त करने के लिए अगर आप नोट्स भी लेना चाहते हो और previous year question paper भी, तो आपको 99 में previous year question paper और नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। एक टर्म और कंडीशन ये है कि आपके सब्जेक्ट की नहीं, सिर्फ क्वालिफाइंग यानी कि पार्ट ए का पेपर ए का पे, जो है नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपके सब्जेक्ट के जो पेपर्स हैं, कोशिश करता हूँ मैं अरेंज करने की, तो अगर वो नोट्स बन पाए तो मैं कम्युनिटी टैब पे दे दूंगा, जहां से आप सारी जानकारी ले पाओगे। तो चलिए आज की video को शुरू करते हैं और जानकारी पूरी आपको मैं पहुंचाने की कोशिश करता हूं। जी हाँ, सबसे पहला प्रश्न आपके दिमाग में यही आ रहा होगा, अदर स्टेट वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। झारखंड वाले लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में गालियाँ देंगे, मुझे पता है, लेकिन रियलिटी में आपको सरकार की रियलिटी बता देता हूँ। झारखंड में बहुत आंदोलन हुए थे, लेकिन परिणाम क्या निकला, आर्यभट्ट का जीरो, कुछ भी नहीं निकला। यानी कि कुल मिलाकर अदर स्टेट वाले यहाँ पे एलिजिबल हैं। मैं आपको नोटिफिकेशन में भी दिखा दूंगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अदर स्टेट वाले भी इसे भर सकते हैं। जो नोटिफिकेशन में सरकार ने निकाला है पूरी जानकारी आपको मैं दूंगा। एग्ज़ाम फ़ी हंड्रेड रुपीज़ ही है, यानी कि सौ रुपये में आप पीजीटी का फॉर्म भर लोगे। मुझे नहीं लगता कोई भी आप ऐसा एग्ज़ाम दिखा सकते हो भारत में किसी भी कैटेगरी से जहाँ पे सौ रुपये में आप एग्ज़ाम दे पाओ। तो ये झारखंड, झारखंड सरकार की अच्छी बात है, लेकिन कुछ खराबियाँ भी है, झारखंड के लोग इसे जानते हैं। खैर आगे देखते हैं। देखिए, आरक्षण पाने वाले के लिए ही जो है आवासीय प्रमाण पत्र, यानी कि जिसे आप डोमिसाइल बोलते हो, डोम, इसके अलावा या फिर आप रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी बोल सकते हो, उसकी ज़रूरत होती है। अगर आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट नहीं है, आप किसी अदर स्टेट से भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, अदर स्टेट से जो है आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो। मैं आपको दिखा दूंगा, यहाँ पे सारी जानकारियाँ दी गई है। मिनिमम एज 21 और मैक्सिमम एज 45 साल रखी गई है। याद रखिएगा, अनरिजर्व कैटेगरी यानी और अदर स्टेट वाले अनरिजर्व में ही आते हैं, उनकी एज जो है 40 साल तक ही रखी गई है। इन इन बातों का खास ख्याल रखिएगा ताकि आपका, आपकी जो है कोई भी परेशानी यहाँ पे ना हो। यहाँ पे देख लो, अब आप समझ जाओगे। आवेदन में अगर आप आरक्षण का दावा नहीं कर रहे हो, आ, आप अगर आवेदन देखिए, आरक्षण का दावा करने वाले के लिए ही स्थानीय प्रमाण पत्र की ज़रूरत है। यानी कि अगर आप OBC, SC, ST category या फिर डिसेबल की के लिए जो है आप आरक्षण का दावा नहीं कर रहे हो तो आप कहीं से भी हो आप अप्लाई कर सकते हो। भारत के कोई भी जो है इसे लोग अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, पूरे भारत की मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसी कोई समस्या आपके सामने फ़िलहाल आने वाली है नहीं। यहाँ पे क्लियर कट में सारी बातें यहाँ पे बता दी गई है। और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए देखिए ये वेबसाइट है W W W dot J S S C dot N I C dot in पर जाकर आप आवेदन कर सकते हो। और देखिए सी बी टी मोड में यानी कि कंप्यूटर में एग्ज़ाम लिया जाएगा। बहुत सारे लोगों का प्रश्न होगा कि एग्ज़ाम जो है कंप्यूटर मोड पे लिया जाएगा तो झारखंड में ही सारे एग्ज़ाम होंगे, इस बात का खास ख्याल रखिएगा। नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, यानी कि अलग-अलग एग्ज़ाम होगा तो नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। अब देखिए मुख्य परीक्षा के विषय के बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूं। मुख्य परीक्षा के विषय और पाठ्यक्रम क्या रहेंगे। पेपर वन में देखिए सामान्य ज्ञान और हिंदी की परीक्षा ली जाएगी और जो आपका सब्जेक्ट है, जो आपने पीजी में पढ़ाई करी है, जिस सब्जेक्ट की मैथ हो, इंग्लिश हो, हिंदी हो, वो 300 नंबर के बन जाएंगे। इन बातों का खास ख्याल रखिए। सामान्य ज्ञान में देखिए बहुत सारे हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब कुछ यहाँ पे पूछा जाएगा, झारखंड जी के भी पूछा जाएगा, General Science से प्रश्न पूछा जाएगा, जनरल मैथमेटिक्स, अर्थमेटिक्स से भी प्रश्न पूछे जाएंगे, रीजनिंग का भी क्वेश्चन होगा यहाँ पे, कंप्यूटर की भी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, झारखंड के, झारखंड का भूगोल, इतिहास, सभ्यता से प्रश्न पूछे जाएंगे और हिंदी का जो है अनसीन पैसेज यानी कि अपठित अनुच्छेद से प्रश्न पूछे जाएंगे। याद रखिएगा पेपर वन सिर्फ क्वालिफाइंग है, तैंतीस प्रतिशत अंक आपको लाना होगा, अदरवाइज आपका पेपर टू के पेपर को चेक ही नहीं किया जाएगा, उसका एवोल्यूशन यानी कि मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। यहाँ पे आप सारी नोटिफिकेशन में चीज़ों को पढ़ सकते हो। पेपर टू के द्वारा ही मेरिट बनेगा। एक और बात मैं आपको बता दूं, इसमें पचास प्रतिशत अंक यानी कि 150 नंबर आपको लाने ही लाने हैं। 300 में 150 नंबर अगर आपका आता है तो ही आप क्वालिफाई होगे, यानी कि कटअप तो पता ही आपको कितनी हाई जाने वाली है।
और अगर दो व्यक्ति का अगर प्राप्तांक यानी कि इक्वल मार्क्स हो जाए तो जो बड़ा होगा, जिसकी डेट ऑफ बर्थ पहले होगी, उनको नौकरी दे दी जाएगी। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, कोई भी डाउट आपका नहीं होना चाहिए। तो ये सारी जानकारियाँ थी। बाय द वे कोई भी डाउट आप अगर आपका रह जाता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, आपके सवाल का जवाब मैं देने की पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.